हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। ये सामान्य हिंदी का CLASS-16 है, CLASS-16, और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। आप FOREST GUARD या FORESTER का सिलेबस देखिएगा तो सामान्य हिंदी में यह चैप्टर मेंशन है। और यहाँ से पिछले साल भी क्वेश्चन आया था। पिछले साल देखिएगा FOREST GUARD में 16 जून 2019 को जो एग्ज़ाम हुआ था, दो क्वेश्चन बना था यहाँ से अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से, तो वो क्वेश्चन भी मैं इंक्लूड कर लिया हूँ, तो वीडियो के अंत में वो क्वेश्चन भी आपको मिलेगा। और ऐसे इक्यावन अनेक शब्दों के लिए एक शब्द मैं कराने वाला हूँ, तो वीडियो छोटा रहेगा, लेकिन ये इक्यावन जो है ये बार बार रिपीट करते हैं, तो कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें सामान्य हिंदी आता है वहाँ ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के लिए मैं थ्रोली बताते आपको चलूंगा, बस आप देखते चलिएगा, एक दो बार वीडियो देख लीजिएगा, याद हो जाएगा। इसका अर्थ क्या होता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द? तो सामान्य भाषा में देखिए इसका अर्थ यह है कि जिसमें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। अनेक शब्द रहेंगे लेकिन उसके जो भावार्थ, उसके मीनिंग में मात्र एक शब्द का उपयोग होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ठीक। अब उदाहरण के स्वरूप आप देख सकते हैं, यहाँ से आपका स्टार्ट होता है और मात्र इक्यावन आप देख लीजिए। यहाँ पर देखिए, न बहुत ठंडा हो और न बहुत गर्म हो, उसके लिए मात्र एक शब्द हम क्या उपयोग करते हैं, तो समशीतोष्ण, समशीतोष्ण, ठीक, ना बहुत ठंडा हो और ना बहुत गर्म हो, ठीक। अगला देखिए, वर्तमान समय या ठीक समय पर होने वाला, वर्तमान समय पर या ठीक समय पर होने वाले घटना या कुछ भी हो उसे हम क्या बोलते हैं, तो सामयिक बोलते हैं, ठीक। आगे देखिए, जो सबके मन की बात जानता हो, जो सबके मन की बात जानता हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसके लिए एक शब्द क्या है, अंतर्यामी, अंतर्यामी। जो कुछ नहीं जानता हो, जो कुछ नहीं जानता उसे अज्ञानी हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अज्ञानी बोला जाता है जो कुछ नहीं जानता हो। जो मापा ना जा सके, जो मापा ना जा सके उसे अपरिमेय बोला जाता है, जो मापा ना जा सके उसे अपरिमेय। जिसे भेदा ना जा सके, जिसे भेदा ना जा सके उसे क्या बोला जाता है, अभेद्य बोला जाता है, जिसे भेदा ना जा सके, ठीक। जो कम जानता हो, यहाँ पर देखिए, जो कम जानता हो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, अल्प के बोलेंगे। अल्प ज्ञान होता है ना, जो कम ज्ञान रखता है या जो कम जानता हो उसे अल्प के बोला जाता है, ठीक। जो कम बोलता हो अल्पभाषी, जो कम बोलता हो उसके लिए क्या हो जाएगा, अल्पभाषी हो जाएगा। जो विधान के अनु-, अनुरूप ना हो, जो विधान के अनुरूप ना हो वो अवैधानिक होता है, ठीक। जैसे जो संविधान के अनुरूप नहीं होता असंवैधानिक बोला जाता है, उसी जो विधान या कानून के अनुरूप नहीं होता है उसे हम लोग अवैधानिक बोलते हैं, ठीक। आगे देखिए, जो गुण और दोष का विवेचन करता हो, जो गुण और दोष का विवेचन करता हो उसे आलोचक बोलते हैं, जो गुण और दोष का विवेचन करता हो। सिर से पांव तक, सिर से लेके पांव तक के लिए एक शब्द का उपयोग होता है, ये आपाद मस्तक, आपाद मस्तक होता है, मीन्स कि सिर से लेके पांव तक, ठीक, ये याद रखिएगा। आरंभ से लेके अंत तक, आरंभ से लेके अंत तक लिए क्या होता है, तो आद्योपात, आद्योपात जो होता है ये आरंभ से लेके ये होता है अंत तक। अपनी हानि स्वयं करने वाला, जो अपनी हानि स्वयं करता है इसे हम लोग आत्मघाती बोलते हैं। देखते होंगे आत्मघाती हमला भी होता होगा तो टेररिस्ट लोग करते हैं, अपने ही शरीर में बम बांध कर उड़ जाते हैं, तो उसे जो अपनी को हानि स्वयं पहुंचाता हो आत्मघाती। जिसका संबंध आत्मा से हो, जिसका संबंध आत्मा से हो वो आध्यात्मिक बोला जाता है, ठीक।
जिसकी दो, दोनों में निष्ठा हो, जिसको दोनों में या जिसकी दोनों में निष्ठा हो उसे उभनिष्ठ बोला जाता है। जिसमें दोनों में आप देखिएगा जो ये वाला हो जाएगा, जो दोनों में मिलेगा ये वाला, ये क्या हो जाएगा, ये वाला जो क्षेत्र हो जाएगा उभनिष्ठ हो जाएगा। वैसे ही जो जिसकी दोनों में निष्ठा हो उभनिष्ठ हो जाता है, उभनिष्ठ बोलते हैं उसे। जो व्यक्ति इच्छा पर निर्भर करता हो, जो व्यक्ति इच्छा पर निर्भर करता हो उसे हम लोग ऐच्छिक बोलते हैं, ऐच्छिक। दूसरे के मत का विरोध करना, दूसरे के मत के विरोध करने वालों को क्या बोला जाता है, खंडन कहा जाता है। दूसरे का अगर कोई मत है उसका आप विरोध करते हैं तो उसके बात का या उसके मत का खंडन करते हैं, ठीक। जो क्षमा करने वाला हो, जो क्षमा करने वाला हो उसके लिए क्या होता है, तो क्षमाशील होता है। जो क्षमा करने वाला हो, जो क्षमा कर देता है उसे हम लोग क्षमाशील कहते हैं। जो छिपाने योग्य हो, जो छिपाने योग्य हो उसके लिए क्या होता है, गोपनीय होता है। जो छिपाने योग्य होता है उसे गोपनीय बोला जाता है, गोपनीय जानकारी, ठीक, जो किसी को नहीं बताया जाता है, छिपाने योग्य होता है। जो घृणा का पात्र हो, जिससे लोग घृणा करते हैं, नफरत करते हैं, जो घृणा का पात्र उसे घृणित बोला जाता है, घृणित, ठीक, ये याद रखिएगा। जिम्मेदारी पूरी न करने वाला, जिम्मे आपको कोई जिम्मेदारी दिया जाए कि मान लीजिए आपको ये काम दिया गया है कि जाइए आप कहीं से कुछ पैसा कमा कर ले आइए, या आपको जिम्मेदारी दिया गया है कि आप जाइए लकड़ी काट कर ले आइए, लेकिन वो काम आप नहीं किए, उसे क्या बोला जाता है, गैर जिम्मेदार बोला जाता है, ठीक, जो अपना जिम्मेदारी पूरा ना करता हो। वैसे में स्टूडेंट भी हो सकता है, स्टूडेंट का जिम्मेदारी क्या होता है, उनका कर्तव्य क्या होता है, ड्यूटी क्या होता है, पढ़ाई करना। अगर वो अपना पढ़ाई नहीं मन से करते हैं तो इसका मतलब वो गैर जिम्मेदार है, ठीक। जो पदार्थ घुलने योग्य हो, जो पदार्थ घुलने योग्य हो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, घुलनशील बोलते हैं। जो पदार्थ घुलने योग्य हो। लंबे समय तक जीने वाला, जो लंबे समय तक जीता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, चिरंजीवी बोलते हैं। जो लंबे समय तक जीता है उसे चिरंजीवी बोला जाता है। चिंता करने योग्य बात, जो चिंता करने योग्य बात होता है उसे हम लोग चिंतनीय बोलते हैं। चिंता करने वाले बात को चिंतनीय। अपना हित चाहने वाला, बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जो अपने ही हित में सब हित समझते हैं, तो अपना हित चाहने वालों को क्या बोला जाता है, स्वार्थी बोला जाता है। और कभी भी स्वार्थी नहीं बना जाता है, कभी भी स्वार्थी नहीं बना जाता है। समाज है, अगल बगल के लोग हैं, सबकी हित की भला सोचना चाहिए, ठीक। तो जितने अधिक आप हित के भला सोचिए, जिस जिनके बहुत लोगों के हित के भला सोचिएगा तो आप पर उतना ही परमात्मा या भगवान का दया रहेगा। छब्बीस देखिए, अपनी इच्छा से दूसरी की की सेवा करने वाला, यहाँ देखिए, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला या करने वाली दोनों हो सकता है। तो ये सम स्वयं सेवक, जिसे बोला जाता है स्वयं सेवक, मीन्स की खुद के इच्छा से सेवा करने वाला, सेवक मीन्स की सेवा करने वाला, ठीक। तो ये अपनी इच्छा से दूसरी की सेवा करने वाला को क्या बोला जाता है, स्वयं सेवक। अपने देश से प्यार करने वाला, अपने देश से जो प्यार करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, देशभक्त बोलते हैं, ठीक, अपने देश से। और अपने देश के साथ विश्वघात जो करता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, देशद्रोही बोलते हैं, ठीक। अपने देश से जो प्यार करता है उसे देशभक्त बोला जाता है। अपने देश के जो अपने देश से जो विश्वघात करता है, धोखा देता है अपने देशवासी को या देश को, उसे हम लोग देशद्रोही बोलते हैं। अनुचित बात करने के लिए आग्रह, अनुचित मीन्स की कोई भी उचित बात नहीं, अनुचित बात करने के लिए आग्रह जो होता है ये दुराग्रह होता है, ठीक, दुराग्रह।
आँख की बीमारी, आँख की बीमारी देखिएगा तो आँख की बहुत सी बीमारी है जिसमें निकट दृष्टि दोष, दृष्टि दोषी क्या कहलाता है, दृष्टि दोषी आँख की बीमारी के लिए दृष्टि दोष का उपयोग होता है। जैसे कि एक होता है निकट दृष्टि दोष होता है, दूरदृष्टि दोष, ये फिजिक्स में मैं आपको बताया हूँ तो आप जानते होंगे। अपने पति के प्रति अनन्य अनुराग रखने वाली, अपने पति के प्रति अनन्य अनुराग रखने वाली, मीन्स की अपने पति के प्रति प्यार रखने वाली, अपने पति के प्रति विश्वास रखने वाली, ये इन्हें क्या बोला जाता है, पतिव्रता बोला जाता है, ठीक, पतिव्रता। अपने पद से हटाया हुआ, अपने पद से हटाया हुआ पदयोचित बोला जाता है, फिर पदच्युत बोला जाता है, पदयोचित कर दिया जाता है, इसकी हटा दिया जाता है। आंखों के समक्ष, आंखों के जो समक्ष हो ये प्रत्यक्ष होता है, और आंखों के जो समक्ष ना हो उसे हम लोग अप्रत्यक्ष बोलते हैं, ठीक। तो आंखों के समक्ष प्रत्यक्ष होगा। आय से अधिक व्यर्थ खर्च करने वाला, आय से अधिक व्यर्थ खर्च करने वाला, मीन्स की होता है ना कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाला होता है, ठीक। और इस पर ही है कि जितना चादर है उतना ही पाव पसारो, ये भी एक, एक आपको बोल सकते हैं मुहावरा या आपको लोकितिया है। तो वही बोला जाता है कि आय से अधिक व्यर्थ करने वालों के लिए फिजूल खर्ची बोला जाता है। नहीं बोलते हैं घर में फिजूल खर्ची ये कर रहा है, ठीक। तो फिजूल खर्ची होता है जो आय से अधिक खर्च करता है। आय व्यय लेन देन का लेखा करने वाला, आय व्यय और लेन देन का लेखा जोखा करने वालों को क्या बोला जाता है, लेखाकार बोला जाता है, ठीक, लेखाकार बोला जाता है। अपने परिवार के साथ है जो, उसे क्या बोला जाता है, सब परिवार बोला जाता है। अपने परिवार के साथ है जो, उसे सब परिवार बोला जाता है, ठीक। अपने ही बल पर निर्भर रहने वाला, स्वावलंबी, अपने ही बल पर निर्भर रहने वाला। बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं कि खुद कमाते हैं, खुद पढ़ाते हैं और खुद पढ़ते भी हैं, और ऐसे बहुत से लोग हैं। तो अपने ही बल पर जो निर्भर रहता है, पढ़ाई के क्षेत्र में नहीं और भी बहुत से क्षेत्र में, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्वावलंबी बोला जाता है, ठीक। तो इसलिए बोला जाता है कि कोई भी देश स्वावलंबी हो या कोई भी व्यक्ति स्वावलंबी हो, मीन्स की अप, अपने पर ही निर्भर रहे। अड़तीस है कि अविवाहित लड़की, अविवाहित लड़की के लिए हम लोग क्या उपयोग करते हैं, अविवाहित लड़की लड़का दोनों पूछ सकता है। तो आप अपने नाम के अंत में कुमार लगाते होंगे, ठीक। और जैसे ही वो आपका विवाह होता होगा, ये कुमारी देवी में बदल जाता है, या कुमार जो होता है ये आपके नाम के शुरू में श्री लग जाता है, और जो आपका लास्ट में जो आता है वो जुड़ जाता है। मान लीजिए कि हाइपोथेटिकली मान लीजिए किसी का अजय नाम है, ठीक, अजय, अजय नाम है, तो अभी शादी से पहले ये क्या बोलेंगे, अजय कुमार, अजय कुमार सिंह, ठीक। लेकिन जैसे इनका शादी हो गया और अगर इनके बेटे से पूछा जाए कि इन, आपके पिता का क्या नाम है, तो ये अपने बताएंगे, इनके बेटे अजय के बेटे बताएंगे कि मेरे पिता का नाम है श्री अजय सिंह, श्री अजय सिंह। कुमार यहाँ से हट जाता है, कुमार कुंवारे लोग को बोला जाता है, लड़का है तो कुमार, कुमार बोला जाता है और लड़की है तो कुमारी। वैसे ही लड़की अगर मान लीजिए अनीता कोई लड़की है, अनीता, अनीता अगर अविवाहित है तो उसे अनीता कुमारी लिखती है, लेकिन जैसे ही उन, उसका किसी के साथ विवाह हो जाता है तो या तो उनका टाइटल वो लग ले देती है या देवी लगाती है, मीन्स कि अनीता देवी, ठीक, ऐसे लगता है। आप भी देखे होंगे घर में, तो ये आप समझ जाइएगा कि कुमार और कुमारी कब लगाया जाता है, क्योंकि हमसे भी जब बचपन में थे, सिक्स क्लास में पढ़ रहे थे, तो ये क्वेश्चन हमसे पूछा गया था कि आखिर बताओ कुमार और कुमारी क्यों लगाया जाता है लास्ट में।
एक ही समय में वर्तमान, एक ही समय में वर्तमान, देखिए एक ही समय में वर्तमान जो होता है इसे समसामयिक बोला जाता है, ठीक, समसामयिक बोला जाता है, एक ही समय में वर्तमान। एक स्थान से दूसरे स्थान को हटा, हटाया हुआ, एक स्थान से दूसरे स्थान को हटाया हुआ क्या बोला जाता है, स्थानांतरित बोला जाता है। स्थानांतरित जो होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर हटाया जाना। एक भाषा की लिखी हुई बात को दूसरी भाषा में लिखन या कहना, एक भाषा है, मान लीजिए कोई उर्दू भाषा है, उसको इंग्लिश में बदलना है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, अनुवाद कर दीजिए इसका, ठीक। तो यही होता है, अनुवाद होता है, ट्रांसलेट होता है, मीन्स कि एक भाषा की लिखी हुई बात को दूसरी भाषा में लिखना या कहना। जो कभी ना मरे, जो कभी ना मरे उसके लिए क्या होता है, जो कभी ना मरे वो अमर होता है, उसके लिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपको मिस की अनेक शब्दों के लिए वन एक शब्द होता है अमर। जो पढ़ा लिखा ना हो, जो पढ़ा लिखा ना हो उसे क्या बोला जाता है, अनपढ़ बोला जाता है, ठीक। जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता हो, जो पढ़ना लिखना जानता हो अक्षर, उसे हम लोग साक्षर बोलते हैं, ठीक। और निरक्षर जो नहीं जानता हो, ठीक, तो वो जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता हो साक्षर। जो दूसरे पर अत्याचार करे उसे हम लोग क्या बोलते हैं, अत्याचारी कहते हैं, अत्याचारी, ठीक, दू, दू, दूसरे पर अत्याचार करे। छियालीस है कि जो दिखाई ना दे हो, जो दिखाई ना दे उसे अदृश्य बोला जाता है, और जो दिखाई दे उसे दृश्य बोला जाता है, ठीक। जो कभी नष्ट ना हो, जो कभी नष्ट ना हो उसके लिए क्या, तो अनस्वर, और जो नष्ट हो जाता है उसे नस्वर बोला जाता है। और लग जाता है तो वो क्या सीधे उल्टा उसका हो जाता है, मीन्स की जो कभी नष्ट ना हो अनस्वर हो जाएगा, जो नष्ट हो जाए उसे नस्वर बोला जाता है। जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो, जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो उसे कुलीन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, कुलीन बोला जाता है, ठीक। जो उच्च कुल में कुलीन तंत्र आप पढ़े होंगे, अगर पॉलिटिकल साइंस होगा तो कुलीन तंत्र भी एक होता है, तो जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो वो कुलीन होता है। जो क्षमा के योग्य हो, जो क्षमा के योग्य हो उसके लिए क्या होगा, क्षम्य होगा। जो क्षमा करने योग्य हो उसके लिए क्षम्य होगा। जो कम बोलता हो उसे मितभाषी बोला जाता है, बहुत महत्वपूर्ण है, वीवीआई है, याद रखिएगा। और जो अधिक बोलता है उसे वाचल बोला जाता है। जो कम बोलता है उसे मितभाषी, कम बोलता है, ठीक, जो अधिक बोलता है उसे वाचल बोला जाता है। तो ऐसे इक्यावन मैंने आपको कराया अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ऐसे देखिए ये तो 500 से अधिक है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जो कि मैं आपको कराना चाहता था, लेकिन वीडियो लंबा हो जाता। तो क्वेश्चन के माध्यम से जब मैं आपको टेस्ट कराऊंगा तो हर वीडियो में दो क्वेश्चन रहेगा वहां से, और लगभग 20 से 25 वीडियो मैं आपको देने वाला हूँ टेस्ट के माध्यम से हिंदी का, क्योंकि आपको FOREST GUARD में 20 क्वेश्चन हिंदी का आता है, जो कि आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन मैं कराने वाला हूँ कि बीसों का 20 क्वेश्चन आप कर लीजिए, और FORESTER में भी 10 क्वेश्चन आएगा आपका हिंदी का, तो वो भी कर लीजिए। तो दोनों को निशाना एक साथ है एक वीडियो में, और आने वाले दो वीडियो और होगा आपके लिए, 2 से 3 वीडियो में आपका हिंदी खत्म हो जाएगा और मैं टेस्ट स्टार्ट कर दूंगा, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करते रहिएगा, ठीक। अब चलते हैं 16 जून को जो क्वेश्चन पूछा हुआ है, जो 16 जून का क्वेश्चन पूछा हुआ है वो देखते हैं। आतताई का अर्थ क्या होता है। देखिए इस क्वेश्चन को बहुत लोग गलत कर कर आए थे, जबकि मैंने उस साल क्वेश्चन ये कराया था। आतताई का अर्थ क्या होता है, आपके सामने ऑप्शन देखिए ये है, आपके सामने ऑप्शन ये है, मीन्स की आतताई का अर्थ, अर्थ होता है जो अत्याचार करता हो। आतताई मीन्स की जो अत्याचार करता हो उसे आतताई बोला जाता है, ठीक। आप महाभारत या रामायण में भी सुने होंगे।
महोत्सव, महोत्सव होता है, बहुत से महोत्सव आता है, पर्व जिसे हम लोग बोलते हैं, इसकी महोत्सव आता है ना, उसका मतलब क्या है, ठीक। तो महान है उत्सव जो, महान है उत्सव जो, उसे हम लोग महोत्सव बोलते हैं। जैसे दिवाली आने वाला है, ठीक, तो महान है उत्सव जो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, महोत्सव बोलते हैं। यही भी एक आपको हुआ, तो ये दोनों मैं आपको इक्यावन में से निकाल दिया था। और ये क्वेश्चन जो आता है ये बार बार आता है जो मैंने कराया, और बाकी क्वेश्चन के माध्यम से भी मैं आपको कराने वाला हूँ, तो इसका चिंता मत कीजिएगा, क्वेश्चन भी कराने वाला हूँ। और कल से मैं कंटिन्यू हो जाऊँगा, कुछ दिन से तबीयत खराब चल रहा था लेकिन अब सही सही ठीक हो रहा हूँ, तो जल्दी मैं कंटिन्यू हो जाऊँगा। और बिहार सभी जो आता है वीडियो वो आपको मिलने लगेगा, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।